हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका A to Z real with YouTube channel पर। आशा करता हूं कि आप अच्छे हैं। सात अजूबों की सीरीज में आज हम बात करेंगे कोलोसियम की। इटली के रोम शहर के केंद्र में बना रोमन साम्राज्य का सबसे बड़ा अंडाकार एम्फीथिएटर है। इसे रोमन वास्तुकला और इंजीनियरिंग का सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है। इसका निर्माण तत्कालीन शासक वेस्पियन ने 70वीं से 72वीं शताब्दी के मध्य प्रारंभ किया और 80वीं शताब्दी में इसको सम्राट टाइटस ने पूरा किया। इक्यासी और छियानवे वर्षों के बीच इसमें डोमिशियन के राज में इसमें कुछ और परिवर्तन करवाए गए। इस भवन का नाम एम्फीथिएटर फ्लेवियम वेस्पियन और टाइटस के पारिवारिक नाम फ्लेवियस के कारण रखा गया। कोलोसियम के निर्माण के समय लगभग 200 बैलगाड़ियों का उपयोग मार्बल्स के परिवहन में किया गया था। इसके निर्माण के लिए करीब एक लाख क्यूबिक मीटर पत्थर का इस्तेमाल किया गया। कोलोसियम को बनाने के लिए साठ हजार यहूदी दासों ने काम किया था। यह रोम के लोगों के लिए एक उपहार के रूप में बनाया गया था। अगर आज के हिसाब से कोलोसियम की लागत का हिसाब लगाया जाए तो यह उनतालीस मिलियन यूरो से अधिक होगी, मतलब भारतीय रुपयों में तीन अरब छियालीस करोड़ सत्रह लाख ग्यारह हजार आठ सौ चार रुपयों के करीब है। अंडाकार कोलोसियम की क्षमता पचास हजार दर्शकों की थी। इस स्टेडियम में मात्र मनोरंजन के लिए योद्धाओं के बीच खूनी लड़ाइयाँ हुआ करती थीं। योद्धाओं को जानवरों से भी लड़ना पड़ता था। अनुमान है कि इस स्टेडियम के ऐसे प्रदर्शनों में लगभग पाँच लाख पशुओं और दस लाख मनुष्य मारे गए। इसके अतिरिक्त पौराणिक कथाओं पर आधारित नाटक भी यहाँ खेले जाते थे। साल में दो बार भव्य आयोजन होते थे और रोमनवासी इस खेल को बहुत पसंद करते थे। पूर्व मध्यकाल में इस इमारत को सार्वजनिक प्रयोग के लिए बंद कर दिया गया। बाद में इसे निवास, कार्यशालाओं, धार्मिक कार्यों, किले और तीर्थ स्थल के रूप में प्रयोग किया जाने लगा। आज 21वीं शताब्दी में यह भूकंप और पत्थर चोरी के कारण केवल खंडर के रूप में ही बचा है, लेकिन इस खंडर को पर्यटकों के लिए सजाकर रखा गया है। यूनेस्को द्वारा इसका चयन विश्व विरासत के रूप में किया गया है। आज भी शक्तिशाली रोमन साम्राज्य के वैभव का प्रतीक माना जाता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।